Muzaffarpur समाहरणालय सभा कक्ष में विकास समन्वय और निगरानी समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक के बाद बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और bjp नेता Ram Surat Ray ने राम मंदिर के सवाल पर विपक्ष को जमकर घेरते हुए कहा कि जो लोग मंदिर को नहीं मानते उन्हें इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए।
राम मंदिर हिंदू मंदिर की बात नहीं है, तो 500 वर्ष से सनातनियों का जो मांग था वो आज पूरा हुआ है। तो पूरे विश्व में सनातनी <coughs> 22 जनवरी को दीपावली मनाएंगे और सनातनी किसके साथ हैं ये सब लोग जान रहे हैं। ये लोग समझ रहे हैं कि अगर हम लोग से वोट खिसक रहा है तो ये वोट बैंक की राजनीति करते हैं। तो हमारी भारतीय जनता पार्टी, हमारा संघ, हमारा संगठन, हमारे विश्व हिंदू परिषद के लोग लगे हुए हैं। निश्चित तौर पे हम सब लोग हिंदू सनातनी हैं तो मंदिर को मानते ही हैं। तो ये लोग इस्लाम को मानने वाले हैं, ऐसे लोग को इस्लाम धर्म कबूल कर लेना।